हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं Akhil Mishra अपने यूट्यूब चैनल में आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। बच्चों, आज हम कक्षा दस के अध्याय पाँच समांतर श्रेणी की प्रश्नावली पाँच दशमलव एक के सलूशन का दूसरा वीडियो लेकर उपस्थित हुए हैं। बच्चों, इससे पहले वाले वीडियो में हमने प्रश्नावली पाँच दशमलव एक के सलूशन में क्वेश्चन एक और दो को कवर किया था और इस वीडियो में हम क्वेश्चन तीन और चार को कवर करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आइए देखते हैं सवाल क्या है। सवाल ये है तीसरा कि निम्नलिखित में से प्रत्येक एपी के लिए प्रथम पद ए तथा सार्वंतर डी लिखिए। हमारे पास यहाँ पर चार सवाल हैं। हमें ये चारों सवाल में ध्यान दो, ये सभी एपी दी गई यानी समांतर श्रेणियाँ दी गई हैं। हमें क्या करना है, प्रत्येक समांतर श्रेणी में प्रथम पद लिखना है ए और सार्वंतर लिखना है डी। तो आप लोग हमारा पिछला वीडियो देखे होंगे तो आपको मालूम होगा कि प्रथम पद क्या होता है और सार्वंतर क्या होता है। और जिन बच्चों ने हमारा वो वीडियो नहीं देखा है उनके लिए हम थोड़ा बताना चाहते हैं कि कोई भी समांतर श्रेणी का प्रथम पद जो होता है वो उसका पहला पद ही प्रथम पद कहलाता है। प्रथम मतलब पहला होता है, यानी पहला पद ही प्रथम पद है। तो पहले पद को प्रथम पद कहेंगे। और सार्वंतर क्या है कि इसके दो क्रमागत पदों के बीच हम अंतर ले लेते हैं, उसे हम सार्वंतर कहते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। पहले सवाल में देखो ध्यान से, एक समांतर श्रेणी दी गई है, तीन फिर एक फिर अगला पद माइनस एक फिर अगला पद माइनस तीन, इसी तरीके से आगे श्रेणी चल रही है। हमको बताना है कि इसमें प्रथम पद क्या होगा। तो लिखते हैं भाई इसका सलूशन। इसका सलूशन में देखिए ध्यान से, अगर हम बात करेंगे प्रथम पद यानी ए का, तो प्रथम पद यानी पहला पद कितना है इस श्रेणी का, आप देख रहे हो तीन है, तो यानी प्रथम पद तो इसका तीन हो गया। अब बात करते हैं कि सार्वंतर क्या होगा। तो सार्वंतर मतलब इनके क्रमागत दो पदों के बीच अंतर कितना है, तो सार्वंतर को हम लिखते हैं डी से। सार्वंतर निकालते कैसे हैं? सार्वंतर निकालने के लिए हमेशा हमें दूसरे पद में से पहले पद को माइनस कर दो, सार्वंतर मिल जाएगा। यानी A two minus A one, A two मतलब होता दूसरा पद, ए वन पहला पद। तो दूसरा पद ध्यान से देखो तो कितना है एक, और इसमें से हमें माइनस करना है। किसको माइनस करना है? ए वन यानी पहले पद को, तो पहला पद कितना है तीन। तो एक में से तीन अगर आप माइनस करेंगे तो ध्यान दो हमें उल्टा जब घटाना पड़ेगा तो हमारा आंसर माइनस में आ जाएगा और तीन में से एक घटा देंगे दो हो जाएगा। तो हमने इसका प्रथम पद और सार्वंतर निकाल लिया। ध्यान रहे हमेशा दूसरे में से पहला घटाते हैं, पहले में से दूसरा नहीं घटाते हैं, ठीक है ना। दूसरे समांतर श्रेणी ध्यान से देखो, माइनस पाँच माइनस एक तीन सात, ऐसे ऐसे आगे ये समांतर श्रेणी के सारे पद प्राप्त हो रहे हैं। हमें क्या करना है, प्रथम पद बताना है। तो प्रथम पद क्या होगा, तो प्रथम पद होगा ए बराबर माइनस पाँच। अब निकालेंगे कि इसका सार्वंतर क्या होगा। तो सार्वंतर यानी डी की बात करेंगे, डी की बात करेंगे। तो सार्वंतर कैसे निकालते हैं? दूसरे पद में से पहले पद को माइनस कर दीजिए। दूसरा पद आपका है माइनस एक, इसमें से माइनस कर देना है। किसको माइनस करना है? माइनस पाँच को। तो एक माइनस पहले से और ये संख्या भी माइनस में है, तो हम इसको ब्रैकेट में कर लेंगे पहले। अब ध्यान दो, इस ब्रैकेट को ओपन जब करेंगे तो इस माइनस माइनस का गुणा हो जाएगा और ये प्लस बन जाएगा, तो आपको प्राप्त होगा माइनस एक और धन में पाँच। अब आप इसका अंतर लो तो एक माइनस है एक प्लस है, तो हमेशा हम इसको घटा लेते हैं, ठीक है ना। और साइन किसका लगाते हैं? जो वैल्यू ज़्यादा, मतलब प्लस वाली वैल्यू यहाँ ज़्यादा है तो प्लस का साइन लगेगा, तो प्लस में ही लिखेंगे और पाँच में से घटा देंगे चार, तो यानी सार्वंतर हमें प्राप्त हो जाएगा चार। आ जाइए तीसरे सवाल में, ये एपी दी गई है, इसमें भी हमें प्रथम पद बताना है। तो प्रथम पद यानी ए बराबर, तो प्रथम पद यानी पहला पद कितना है? एक बटा तीन, तो इसका प्रथम पद हो गया एक बटा तीन। अब हमको सार्वंतर निकालना है कि सार्वंतर कितना होगा, तो सार्वंतर मतलब डी निकालना है हमको। तो सार्वंतर अभी आप देख रहे हो पीछे सवालों में कि कैसे निकलता है, दूसरे पद में से पहले पद को माइनस कर दो, आपको सार्वंतर प्राप्त हो जाएगा। दूसरा पद कितना है? पाँच बटे तीन, और पहला पद कितना है? एक बटे तीन। ध्यान दो, अब ये भिन्न भिन्न में संख्याएं हैं तो हम इनका एलसीएम लेंगे। तो दोनों का देखो, हर में देखो दोनों भिन्नों के जो संख्याएं हैं वो समान हैं, तो जब समान होता है तो इनका एलसीएम वही संख्या बन जाती है जो हर में दी गई है। उसके बाद क्या करेंगे, इस तीन को इस तीन से डिवाइड करेंगे, एक बार जाएगा और उसे ले जाकर पहले भिन्न के अंश में गुणा करा देंगे, तो पाँच एक कम पाँच हो जाएगा। फिर माइनस लगाएंगे, इसी तरीके से तीन से तीन को फिर डिवाइड करेंगे और एक आएगा उसे ले जाकर अंश में गुणा करा देंगे, तो एक एक कम एक हो जाएगा और पाँच में से एक घटा दोगे तो आपको चार बटे तीन आपको इस क्वेश्चन का सार्वंतर प्राप्त हो जाएगा। आगे आगे चलते हैं, इस सवाल में आ जाओ। इस एपी में हमें प्रथम पद निकालना है भाई, तो आपको ऊपर कंफर्म हुआ होगा कि प्रथम पद कैसे निकाल रहे हैं। तो प्रथम पद निकालने के लिए यानी ए निकालने के लिए क्या करोगे, कुछ नहीं, पहला पद देख लोगे वही आपका प्रथम पद कहलाएगा। और सार्वंतर निकालने के लिए क्या करोगे, सार्वंतर निकालने के लिए आप यानी डी निकालने के लिए आप क्या करेंगे, दूसरा पद यानी ए टू में से पहला पद ए वन माइनस कर देंगे, तो दूसरा पद कितना है एक दशमलव सात और इसमें से माइनस कर देंगे कितना, जीरो दशमलव छः, कितना आएगा आंसर। तो हम आपको इसको घटा के दिखा देते हैं। एक दशमलव सात में से माइनस करना है जीरो दशमलव छः, तो सात में से छः घटाएँगे आप, एक प्राप्त होगा, फिर दशमलव लगाएँगे, फिर एक में से ज़ीरो घटाएँगे तो एक प्राप्त होगा, यानी आपका आंसर कितना आएगा, एक दशमलव एक। तो ये इसका सार्वंतर हो गया। एक बार बच्चों आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले ले लीजिए, उसके बाद हम चौथे क्वेश्चन पर चलते हैं। चलिए बच्चों अब चौथे सवाल पर चलते हैं। चौथा सवाल है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन-कौन एपी है, यदि कोई एपी है तो इसका सार्वंतर ज्ञात कीजिए और इनके तीन और पद लिखिए। ध्यान दो, क्वेश्चन ये हमारा तीन क्वेश्चन हमने लिखा है इस चौथे क्वेश्चन में। तो ये यहाँ ध्यान से देखो, ये जो आपकी श्रेणी दी गई, पहले हम चेक करेंगे कि ये एपी में है या नहीं। और कह रहा कि अगर ये एपी है तो फिर क्या करना है, उसका सार्वंतर लिख देना है। और सार्वंतर लिखने के बाद क्या करना है, उसके तीन और पद निकाल देने, यानी जैसे चार पद दिया है तो पांचवां, छठवां और सातवां पद, यानी तीन पद और निकाल देने हैं। लेकिन अगर एपी नहीं है तब क्या करेंगे, तो जब एपी नहीं है तो ना हमें सार्वंतर निकालना है और ना ही इसके आगे के पद निकालने हैं, तो केवल हम वहां लिख के छोड़ देंगे कि ये एपी में नहीं है। तो चलिए पहले सवाल को देखते हैं। श्रेणी है दो, चार, आठ, सोलह और ऐसे आगे चल रही है श्रेणी। पता करेंगे कि ये जो आपका श्रेणी है ये एपी में है या नहीं। तो हम क्या करते हैं, हमने बताया आपको कि डी निकालेंगे, पहले के पहली बार में D A two minus A one करके निकालेंगे। ए टू कितना है, चार, चार में से माइनस कर दो दो, कितना आ जाएगा दो। तो पहले दो क्रमागत पदों का हमने सार्वंतर देखा कितना आया, दो आया। अब अगले दो क्रमागत का देखते हैं हम, तो ध्यान देना आपकी बार A three minus A two करेंगे तो ए थ्री कितना है, ध्यान से देखो आठ है, और इसमें से माइनस करो ए टू यानी चार को, तो कितना आ जाएगा, आठ में से चार जब माइनस करेंगे आप तो आएगा चार। तो आप देख रहे हैं कि पहली बार में सार्वंतर दो आया है और दूसरी बार में सार्वंतर चार आया है। तो हम क्या लिखेंगे कि चूंकि A two minus A one की value A three minus A two के बराबर नहीं है, यानी पहली बार सार्वंतर कुछ अलग है और दूसरी बार सार्वंतर कुछ अलग है, तो इसका मतलब ये एपी में नहीं है। तो लिख दो कि अतः श्रेणी एपी में नहीं, एपी में नहीं। तो पहला क्वेश्चन हमने कर लिया भाई। अब आ जाओ दूसरे क्वेश्चन पर चलते हैं। एपी में नहीं है तो आगे कुछ करना नहीं है इसमें। दूसरे क्वेश्चन में ध्यान से देखो, दो, पांच बटे दो, फिर तीन, फिर सात बटे दो, ऐसे श्रेणी चल रही है। और चेक करें कि ये एपी में है या नहीं। तो पहली बार डी निकालते हैं तो क्या करेंगे, A two minus A one करेंगे। ए टू कितना है, पांच बटे दो, माइनस ए वन कितना है, दो।
एलसीएम कितना बनेगा भाई? इसके नीचे आप एक मान के एलसीएम दो और एक का कितना बनेगा? दो बनेगा। अब दो से दो को डिवाइड करो एक बार, अंश में ले जाकर गुणा करो, पाँच एक कम पाँच, माइनस लगाओ। एक से दो को डिवाइड करो दो बार और इसके अंश में ले जाकर गुणा करो, दो दूनी चार हो जाएगा। और जब बाद में से चार घटाओगे तो आपका आएगा एक बटे। चलिए दोबारा एक बार और डी निकालते हैं, तो अब की बार क्या करेंगे, A three minus A two कर देंगे, A three minus A two करेंगे। ए थ्री कितना है? तीन, माइनस करो, कितना करो भाई, पांच बटे दो। इसका भी एलसीएम लेते हैं तो इसके नीचे एक मान लेंगे, एलसीएम कितना बनेगा, दो बनेगा। एक से दो को डिवाइड करो दो और ले जाकर ऊपर गुणा करा दो तो तीन दूनी छः हो जाएगा, माइनस दो से दो को डिवाइड करो एक और ले जाकर ऊपर गुणा करा दो पाँच हो जाएगा, माइनस करो तो एक बटा दो। ध्यान दो यहाँ दोनों ध्यान से देखो तो दोनों सार्वंतर क्या आ रहे हैं, एक बटा दो और एक बटा दो बराबर आ रहे हैं। तो क्या लिखेंगे हम कि, कि चूंकि A two minus A one is equal to A three minus A two और दोनों कितना है एक बटा दो, तो अतः श्रेणी, श्रेणी जो है वो किसमें है, एपी में है। तो श्रेणी हमारी किसमें है भाई, पता चल गया हमारा कि श्रेणी किसमें है, एपी में है। तो अगर एपी में है तो क्या बोला था भाई, एपी में है तो बोला था सार्वंतर ज्ञात करो। तो ध्यान दो ये आप सार्वंतर ही निकाले हो, तो एक बार दोबारा से लिख दो कि सार्वंतर हमारा कितना है, सार्वंतर यानी डी बराबर वही आपका एक बटा दो। ठीक है। अब देखो ध्यान से, फिर क्या कहा था, इसके तीन और पद लिखिए, यानी देखो पहला पद, दूसरा पद, तीसरा पद, चौथा पद, चार पद ज्ञात हैं। तो हमें कौन सा पद लिखना है भाई, पांचवां पद, छठवां पद और सातवां पद। तो एक काम करते हैं, इस सवाल को मिटा देते हैं, थोड़ी जगह यहाँ कम है, इसको मिटा देते हैं और उसके बाद हम इसका चार पद या पांचवा पद निकालते हैं। तो पांचवा पद, पांचवा पद यानी ए फाइव, ए फाइव क्या होगा, पांचवा पद निकालने के लिए हमने बताया था कि जब भी पांचवा पद निकालना है तो उससे पहले वाले पद यानी चौथे पद, तो चौथे पद को हम ए फोर लिख सकते हैं और उसमें सार्वंतर यानी डी को जोड़ दो। तो चौथा पद आपके पास कितना है, सात बटे दो, और सार्वंतर कितना है, एक बटे दो। अब आप इसको एलसीएम लेकर सॉल्व कर लीजिएगा, हमने दो तीन सवालों में आपको एलसीएम बताया है। और ये हो जाएगा सात धन एक और ये बनेगा आठ बटे दो, भाग करेंगे तो कितना आ जाएगा चार, यानी पांचवा पद आपका कितना प्राप्त हो गया, चार। छठवां पद निकालते हैं, छठवां पद कैसे निकलेगा? ए सिक्स। तो क्या करेंगे, इससे पहले वाले पद यानी ए फाइव में फिर से एक बार सार्वंतर यानी डी को ऐड कर देंगे। ए फाइव कितना है, ये देखो अभी हमने ए फाइव यानी पांचवा पद निकाला है चार, इसमें सार्वंतर ऐड करो एक बटा दो। आप इसके नीचे क्या मान लो एक, एलसीएम लोगे तो कितना बनेगा दो। आगे जब इसको सॉल्व करोगे तो ये हो जाएगा आठ धन एक यानी नौ बटे दो। तो छठवां पद कितना आ गया, नौ बटे दो। अब सातवां पद निकालते हैं, तो सातवां पद कैसे निकालेंगे, ए सेवन जो छठवां पद आया है यानी ए सिक्स, उसमें एक बार फिर से सार्वंतर को ऐड कर देंगे, जोड़ देंगे भाई। नौ बटे दो है छठवां पद, इसमें एक बटे दो को ऐड कर दो, फिर एलसीएम कितना बनने वाला है, एलसीएम बनेगा दो। आगे कितना हो जाएगा, नौ धन एक यानी दस बटे दो, दो से डिवाइड करोगे तो कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। तो इस तरीके से हमने चेक किया एपी में है, फिर हमने उसका सार्वंतर लिख दिया और पांचवा छठवां सातवां तीन आगे के पद निकाल दिए। एक बार इसको नोट करो, आगे चलते हैं। चलिए बच्चों अब तीसरे क्वेश्चन पर चलते हैं। तीसरा क्वेश्चन हमारा देखिए ध्यान से, श्रेणी क्या है, माइनस एक दशमलव दो, माइनस तीन दशमलव दो, माइनस पाँच दशमलव दो, माइनस सात दशमलव दो, ऐसे आगे श्रेणी चल रही है। आओ चेक करें कि ये एपी में है या नहीं है। तो चलो डी निकालते हैं। पहला डी निकालेंगे तो A two minus A one करेंगे। तो पहली बार डी निकालेंगे तो A two minus A one करेंगे तो ए टू कितना होगा, माइनस तीन दशमलव दो, फिर माइनस करोगे, किसको माइनस करोगे भाई, ए वन को, तो फिर ये माइनस में तो इसको ब्रैकेट में कर लोगे। आगे देखो क्या होगा, माइनस तीन दशमलव दो और माइनस माइनस का मल्टीप्लाई होगा तो प्लस हो जाएगा और आ जाएगा एक दशमलव दो। एक माइनस है और एक प्लस है, तो क्या करेंगे हमें, माइनस प्लस को घटा लेंगे। तो जब घटाएंगे तो ध्यान देना जो ज़्यादा है उसी का चिन्ह लगाएंगे, तो माइनस वाला ज़्यादा है माइनस लगा देते हैं। और तीन दशमलव दो में से एक दशमलव दो आप ऊपर नीचे लिख के माइनस करोगे तो आपको एक बार हम दिखा दें, तीन दशमलव दो एक दशमलव दो, दो में से दो को माइनस करोगे जीरो और तीन में से एक घटाओगे दो, दो दशमलव जीरो जिसको हम दो भी लिख सकते हैं, तो यानी हमें हमें प्राप्त हुआ जो वो आया दो। आगे चलते हैं, अब हम एक बार और डी निकालते हैं। तो इस बार डी कैसे निकलेगा, अब की बार A three minus A two कर देंगे। ए थ्री कितना है, माइनस पाँच दशमलव दो, माइनस करेंगे, कितना माइनस करेंगे भाई, दूसरे वाले पद यानी माइनस तीन दशमलव दो को। एक बार फिर से आगे माइनस पाँच दशमलव दो, माइनस माइनस का मल्टीप्लाई होगा प्लस हो जाएगा और कितना आ जाएगा तीन दशमलव दो। फिर भी यहाँ दे, देखो ध्यान से, माइनस प्लस आ गया तो यानी इसको फिर से माइनस करना है, तो माइनस करेंगे, कौन सा ज़्यादा है भाई, माइनस वाला, तो माइनस लगाएंगे और पाँच दशमलव दो में से तीन दशमलव दो घटाओगे तो एक बार फिर से दो आ जाएगा। आप क्या देख रहे हो कि चूंकि A two minus A one यानी इसका अंतर और A three minus A two इसका अंतर दोनों बराबर है और दोनों कितना है माइनस दो है, तो ये श्रेणी किस में हो जाएगी, ए पी में हो जाएगी। तो एपी में हो गई। अब क्या करेंगे, जब एपी में है ये, लिख, लिखना चाहो तो लिख सकते हो कि श्रेणी किसमें है, श्रेणी एपी में है, एपी में है। अब एपी में है तो कह रहा था कि क्या बताओ, यदि एपी में है तो इसका सार्वंतर बताओ। तो सार्वंतर निकालते हैं हम, सार्वंतर यानी डी निकालते हैं। तो डी कैसे निकलेगा भाई, तो आप कहोगे डी तो हमने पहले से ही निकाल रखा है, कितना है, माइनस दो। अब हम क्या करेंगे, अब हम आगे के पद निकालते हैं। कौन कौन सा पद, ध्यान देना, यहाँ पर निकालते हैं हम। पहली बार हमें इसी सवाल में चार पद दिए गए हैं, देखो ध्यान से, पांचवा पद निकालना है तो पांचवा पद निकालेंगे हम। तो पांचवा पद जो है यानी ए फाइव, तो क्या करेंगे, चौथे पद यानी ए फोर में डी को ऐड कर देंगे। तो चौथा पद कितना है, चौथा पद देखो ध्यान से माइनस सात दशमलव दो है, इसमें ऐड करना है, कितने को ऐड करना है भाई, माइनस दो को। तो आगे देखो क्या हो जाएगा, प्लस माइनस का गुणा माइनस हो जाएगा, तो माइनस सात दशमलव दो और माइनस दो, ठीक है ना। अब ध्यान से देखना, यहाँ पर दशमलव, यहाँ पर दशमलव नहीं है, तो आप जब ऐड करोगे तो इसमें दशमलव लगा सकते हो, यानी सात दशमलव दो और इसको लिख सकते हो दो दशमलव जीरो। अब इसमें आप दस, दशमलव लगा के जीरो बढ़ा सकते हो, ये भी दशमलव हो गया। अब ऐड करोगे तो देखो दो, दो हो जाएगा और सात, सॉरी दो हो जाएगा और सात और दो कितना हो जाएगा, नौ, नौ दशमलव दो। लेकिन चूंकि दोनों किसमें था, माइनस में था, इसलिए आंसर हमारा माइनस नौ दशमलव दो आएगा, ठीक है। अब आओ छठवां पद निकालते हैं। तो छठवां पद जब निकालेंगे यानी ए सिक्स निकालेंगे, तो ए सिक्स कैसे निकालेंगे भाई, जो पांचवा पद आया है ए फाइव, उसमें डी को ऐड कर देंगे। ए फाइव कितना आया है, माइनस नौ दशमलव दो, और ऐड करेंगे, किसको ऐड करेंगे, सार्वंतर यानी माइनस दो को, तो ये बन जाएगा माइनस नौ दशमलव दो और प्लस माइनस का गुणा माइनस और दो। अब आप एक बार फिर से ऊपर नीचे लिखिएगा, नौ दशमलव दो ऊपर और नीचे दो दशमलव जीरो ऐड करिएगा तो माइनस माइनस दोनों जुड़ के माइनस में ग्यारह दशमलव दो हो जाएगा। माइनस माइनस जब भी दिखे आप ऐड कर लेंगे और उसे माइनस में लिख देंगे। आगे चलते हैं, सातवां पद निकालते हैं। तो सातवां पद यानी ए सेवन कैसे निकलेगा भाई, जो छठवां पद आया उसमें सार्वंतर ऐड करिए। छठवां पद कितना आया है, माइनस का ग्यारह दशमलव दो, उसमें जोड़ देना है कितना, माइनस दो जोड़ देना है सार्वंतर को। फिर एक बार प्लस माइनस गुणा करेगा तो माइनस बनाएगा, यानी माइनस ग्यारह दशमलव दो और इसमें से माइनस कर देना है दो, ऊपर नीचे लिखकर इसी तरीके से जोड़िएगा तो आपका आंसर आएगा तेरह दशमलव दो, माइनस में तेरह दशमलव दो। तो हमने क्या किया भाई, ध्यान से देखो, हमने पहले चेक किया कि ए पी में है या नहीं, तो हमने एपी में चेक किया, फिर हमने लिख दिया श्रेणी एपी में है, फिर सार्वंतर बता दिया और फिर पांचवां, छठवां और सातवां पद बता दिया। चलो आ जाओ इस सवाल में, पहले चेक करेंगे कि ये श्रेणी जो है वो एपी में है या नहीं है। तो डी निकालते हैं, तो पहली बार डी कैसे निकालेंगे, A two minus A one करके। ए टू कितना है, माइनस छः, और माइनस करेंगे ए वन कितना है, माइनस दस।
आगे देखो माइनस छः रहेगा, माइनस माइनस का मल्टीप्लाई होगा तो प्लस हो जाएगा और हो जाएगा दस। एक प्लस है और एक किसमें है, माइनस में, तो हमने बताया प्लस माइनस जब भी रहे तो उसको आप घटा दो। तो किसमें से घटाओगे भाई, जो ज़्यादा होगा, और ज़्यादा वाला किसमें है, प्लस में, तो आंसर आपका आ जाएगा प्लस में। तो दस में से छः छः घटाओगे तो कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। एक बार फिर से डी निकालते हैं दूसरी बार, आपके बार A three minus A two कर देंगे। ए थ्री कितना है, ए थ्री आपका है माइनस दो, इसमें से माइनस कर दोगे, किसको माइनस करोगे भाई, ए टू को, सॉरी हाँ ए टू को, तो माइनस छः। आगे देखो यहाँ से माइनस दो, माइनस माइनस मल्टीप्लाई करेगा तो कितना हो जाएगा प्लस, और आ जाएगा छः। एक प्लस है और एक माइनस है, इसको सब्सट्रैक्ट कर दो यानी घटा दो भाई, तो कितना हो जाएगा ये, देखो फिर से आ जाएगा चार, ठीक है ना। और पॉजिटिव वाली संख्या से घटाए हो तो पॉजिटिव का चिन्ह रहेगा। अब हम क्या लिख देंगे कि श्रेणी किसमें है, श्रेणी है हमारी एपी में है। आगे आगे आपसे पूछा कि भाई जब एपी में है तो सार्वंतर कितना होगा, तो सार्वंतर आप बता सकते हो कि सार्वंतर यानी डी बराबर कितना होगा भाई, तो यही होता है सार्वंतर जो आप ही निकालते हो, तो सार्वंतर कितना है, चार। अब आगे देखो ध्यान से, जब एपी में हो गया सार्वंतर निकाल लिए तो तीन और पद लिखिए। तो चलिए अब कौन सा पद निकालते हैं भाई, इसी तरीके से पांचवा पद निकालते हैं। तो पांचवा पद यानी ए फाइव, कैसे, चौथे पद यानी ए फोर में डी जोड़ दो। ए फोर कितना है, ध्यान से देखो दो है, और इसमें डी ऐड करो तो डी कितना है चार, तो कितना हो जाएगा छः। आगे चलते हैं छठवें पद को निकालते हैं। छठवां पद यानी ए सिक्स कैसे निकलेगा, जो पांचवा पद है उसमें सार्वंतर को ऐड कर दो। पांचवा पद कितना है भाई, पांचवा पद देखो यही निकाले हो छः है, और इसमें सार्वंतर यानी चार को ऐड करो तो कितना हो जाएगा दस। अब आगे चलते हैं सातवां पद निकालते हैं। सातवां पद यानी ए सेवन कैसे निकलेगा भाई, जो छठवां पद आया है उसमें डी को फिर से ऐड कर दो। छठवां पद कितना है दस, और सार्वंतर कितना है चार, दोनों ऐड कर दो कितना बन जाएगा चौदह। तो देखो हमने इसके तीन पद और निकाल लिए। ठीक है, एक बार इसको नोट करो फिर आगे के क्वेश्चन पर चलते हैं। चलिए बच्चों अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। पांचवा क्वेश्चन हमारा कि तीन तीन धन रूट दो, तीन धन दो रूट दो, फिर तीन धन तीन रूट दो, यानी ये पहला, ये दूसरा, ये तीसरा और ये चौथा पद आगे ऐसे लिखा हुआ है। हमें चेक करना है कि ये एपी में है या नहीं है। तो वही उसी तरीके से जैसे हम पिछले सवाल में कर रहे हैं, डी निकालते हैं पहली बार तो A two minus A one करेंगे। ए टू यानी दूसरा पद कितना है तीन धन रूट दो, और उसमें से माइनस करेंगे पहले पद को तो माइनस तीन। अब यहाँ ध्यान दो, ये जो संख्या जो रूट है, ये रूट वाली संख्या कहलाती है अपरिमेय संख्या, और ये जो संख्याएं हैं इसे कहते हैं परिमेय संख्या। तो हमेशा जब भी जोड़ने और घटाने की बात आती है तो परिमेय परिमेय से जुड़ता घटता है और अपरिमेय अपरिमेय से जुड़ता घटता है। तो इसका मतलब ये दोनों जुड़ घट सकते हैं। तो ध्यान दो, ये प्लस में है, ये माइनस में है, तो तीन में से तीन घट जाएगा, कितना हो जाएगा? जीरो। और यहाँ एक ही अपरिमेय संख्या है तो ये किसी से जुड़ेगी घटेगी नहीं, तो कितना बचेगा? रूट दो, यानी तीन से तीन तो कैंसिल हुआ, बचा कितना? रूट दो। चलो आगे चलते हैं, दोबारा डी निकालते हैं। तो अब की बार A three minus A two करेंगे। ए थ्री कितना है? तीन धन दो रूट दो, माइनस करेंगे किसको? ए टू। अब ये वाला पद देखो ध्यान से, अब माइनस करना है और इस पद, इस वाले टर्म में दो पद ऐड हुए हैं, तो जब भी दो पद ऐड होके कोई एक टर्म बने तो उसको हमेशा पहले ब्रैकेट में कर लीजिए। तो तीन धन रूट दो, इससे ऐसा क्यों हमने कहा? क्योंकि अभी हम इसका चिन्ह परिवर्तित कर देंगे और अगर हम डायरेक्टली कर देंगे तो आपको थोड़ा समझ में कम आएगा। तो हमने इसको ब्रैकेट में लिया, आगे सॉल्व करते हैं अब। तो इसको तो ऐसे लिख दो, तीन धन दो रूट दो, इसको ब्रैकेट हटाओगे तो ये देखो ये प्लस है तो माइनस हो जाएगा, ये भी प्लस है तो माइनस हो जाएगा, यानी कहने का मतलब दोनों किस में हो जाएंगे? माइनस में हो जाएंगे। अब देखो ध्यान से, ये दोनों परिमेय संख्या है और ये दोनों अपरिमेय संख्या है। ध्यान देना, जब एक अपरिमेय संख्या के साथ एक परिमेय संख्या गुणा कर ले या भाग कर ले तब भी, तब भी वो अपरिमेय संख्या ही मानी जाती है। तो तीन में से तीन घटा तो ये तो जीरो हो गया, लेकिन दो बार रूट दो में से एक बार रूट दो को माइनस करोगे तो कितना आएगा? रूट का दो। तो आप क्या देख रहे हो कि चूंकि A two minus A one की value A three minus A two के क्या है? बराबर है, तो अतः ये किस में है? अतः श्रेणी जो है ए पी में है, अतः श्रेणी ए पी में। अब अगर ये श्रेणी ए पी में है तो फिर कह रहा है कि सार्वंतर बताओ भाई, तो सार्वंतर क्या होगा, यानी डी क्या होगा? तो आप कहोगे कि डी तो यही होता है जो आप निकालते हो A two minus A one करके, तो यानी सार्वंतर कितना आ गया है? रूट दो। अब सार्वंतर हो गया तो तीन पद और लिखो, चार पद दिए गए हैं। आगे चलते हैं पांचवें पद पर। तो पांचवा पद यानी ए फाइव कैसे निकालेंगे? कहोगे आप इससे पीछे वाला जो पद है यानी चौथा पद, उसमें हम सार्वंतर को ऐड कर देंगे। चौथा पद क्या है? चौथा पद देखो ध्यान से, पहला दूसरा तीसरा चौथा, तीन धन तीन रूट दो, और इसमें जोड़ देंगे कितना? रूट दो। तो ध्यान दो यही दोनों जुड़ेगा क्योंकि यही अपरिमेय संख्या है, तो इसको तो ऐसे लिख दो परिमेय संख्या को, और तीन रूट दो में एक रूट दो जुड़ेगा तो कितना हो जाएगा? चार रूट दो। आगे चलेंगे छठवें पद पर। तो छठवां पद क्या है, यानी ए सिक्स क्या होगा भाई? तो आप कहोगे इससे पहले यानी ए फाइव में एक बार फिर से डी जोड़ दो। ए फाइव कितना आया है? तीन धन चार रूट दो, और इसमें रूट दो को जब जोड़ोगे तो तीन तो ऐसे लिख दिया जाएगा क्योंकि ये परिमेय संख्या है, ये अपरिमेय अपरिमेय जुड़ेगा, तो चार रूट दो में एक बार रूट दो जोड़ोगे तो हो जाएगा पाँच रूट दो। आगे चलते हैं, सातवां पद निकालते हैं। सातवां पद यानी ए सेवन, ए सेवन कैसे निकलेगा? आप कहोगे जो छठवां पद है उसमें एक बार सार्वंतर को फिर से ऐड करो। छठवां पद कितना है? तीन धन पाँच रूट दो, और इसमें रूट दो को ऐड करो तो ये कितना बन जाएगा? तीन धन तीन धन पाँच रूट दो और एक रूट दो हो जाएगा छः रूट दो। और इस तरीके से ये पूरा सवाल कंप्लीट हो गया। अगले सवाल पर चलें, छठवें नंबर पर चेक करना है कि ये श्रेणी एपी में है या नहीं। तो सार्वंतर निकालो भाई, पहली बार डी निकालेंगे, A two minus A one करेंगे। ए टू कितना है देखो, जीरो दशमलव दो दो, और माइनस करना है किसको, जीरो दशमलव दो को। ध्यान दो, इस अब ये दशमलव वाला है, यहाँ दशमलव बाद दो अंक है, यहाँ दशमलव बाद एक अंक है। तो करेंगे क्या कि दशमलव बाद दो अंक इसमें है तो इसमें भी दशमलव बाद दो अंक बनाएंगे। तो एक अंक तो दिखा है, दूसरा अंक कैसे बनाएंगे? तो हमेशा जब भी अंक बढ़ाना हो दशमलव बाद तो जीरो से ही बढ़ा सकते हैं और कोई संख्या नहीं लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा कितना, जीरो दशमलव दो दो, और इसमें से माइनस करेंगे, जीरो दशमलव दो हमारे पास पहले से था और एक जीरो हमने और ले लिया। अब माइनस कर देंगे तो दो में से जीरो घटाएंगे दो, और दो में से दो घटाएंगे जीरो, दशमलव लगाएंगे, जीरो में से जीरो घटाएंगे जीरो, यानी हमारे पास आ जाएगा जीरो दशमलव जीरो दो। तो पहली बार सार्वंतर इतना बन रहा है। आगे के पद की चेक करते हैं हम, तो A three minus A two करेंगे, A three minus A two करेंगे तो ए थ्री कितना है भाई, ए थ्री ध्यान से देखो जीरो दशमलव दो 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 और माइनस कर दो किसको, जीरो दशमलव दो दो को। तो ध्यान देना इसमें तीन पद है, इसमें दो, तो तीन पद बनाने के लिए क्या करेंगे, एक जीरो और बढ़ा देंगे। तो ध्यान दो यहाँ से, यहाँ बता रहे हैं हम, जीरो दशमलव दो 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 माइनस करेंगे जीरो दशमलव दो दो तो दिया है हमारा, एक और जीरो बढ़ा देंगे तो कितना हो जाएगा दो जीरो जीरो और जीरो, तो कितना आ जाएगा जीरो दशमलव जीरो जीरो दो। तो देखो ध्यान से, ये लिखा है जीरो दशमलव जीरो दो और ये लिखा है जीरो दशमलव जीरो जीरो दो, तो यानी दोनों बराबर नहीं है। तो क्या लिखेंगे, चूंकि जब हमने A two minus A one निकाला उसकी value A three minus A two के बराबर नहीं है, तो हम कह देंगे कि जो श्रेणी है वो ए पी में नहीं है। तो श्रेणी ए पी में नहीं है, पी में नहीं है, तो ए पी में नहीं है तो हमें आगे ना तो सार्वंतर बताना है ना इसके पद लिखने हैं। चलो एक बार इस सवाल का भी स्क्रीनशॉट लो, फिर हम अगले सवाल पर चलते हैं। चलिए बच्चों आगे चलते हैं। सतवां सवाल ध्यान से देखो, ये श्रेणी है जीरो माइनस चार माइनस आठ, फिर अगला पद माइनस बारह ऐसे चल रहा है। चेक करेंगे कि ए पी में है नहीं, तो डी निकालते हैं पहली बार A two minus A one करके। ए टू कितना है हमारा माइनस चार और माइनस कर देंगे ए वन कितना है जीरो, तो ध्यान दो माइनस चार माइनस जीरो यानी दोनों जुड़ जाएगा तो माइनस माइनस जुड़ता है तो किसमें लिखा जाता है माइनस में, चार और जीरो जुड़ के कितना बनाएगा माइनस चार। एक बार और डी को निकालते हैं भाई, अब की बार क्या करेंगे A three minus A two कर देंगे। ए थ्री कितना है माइनस आठ और माइनस करेंगे, किसको माइनस करेंगे माइनस चार को, तो कितना हो जाएगा ये ब्रैकेट में हो जाएगा ना, माइनस करेंगे और किसको माइनस करेंगे माइनस चार को। आगे देखो ध्यान से माइनस आठ रहेगा और माइनस माइनस का गुणा करके हो जाएगा प्लस चार अब एक प्लस है और एक माइनस, तो हम क्या करेंगे, इसको घटा देंगे। तो जब घटाएँगे तो माइनस में से चूंकि घटाना पड़ेगा तो चिन्ह लग जाएगा माइनस का, और आठ में से चार घटा दोगे कितना आ जाएगा, माइनस चार। तो आप देख रहे हो कि दोनों स्थितियों में जो सार्वंतर है वो बराबर आ रहा है। तो क्या लिखोगे कि चूंकि A two minus A one की वैल्यू बराबर है A three minus A two के वैल्यू के, कि इसलिए या अतः श्रेणी किसमें है, ए पी में है, श्रेणी ए पी में है। तो श्रेणी किसमें हो गई भाई, ए पी में हो गई। अब हम क्या करेंगे, अब हम निकालेंगे सार्वंतर। तो सार्वंतर तो आप फिलहाल जब ए पी में पता कर लियो तो सार्वंतर तो निकाल ही चुके हो, यही जो आप सार्वंतर यही होता है। तो कितना आया देखो, दोनों स्थिति में माइनस चार, यानी सार्वंतर कितना है, माइनस चार है। अब क्या करेंगे, पांचवा पद निकालते हैं, इसके आगे के तीन पद। तो पांचवा पद चलते हैं। तो पांचवा पद यानी ए फाइव कैसे निकालेंगे भाई, चौथे पद में सार्वंतर को जोड़ देंगे। चौथा पद कितना है, माइनस बारह, जोड़ देंगे, किसको जोड़ेंगे भाई, माइनस चार, यानी यही सार्वंतर है ना, माइनस चार, माइनस चार को। तो आगे देखो माइनस बारह प्लस माइनस गुणा करके माइनस और फिर चार, दोनों माइनस है, दोनों ऐड कर लेंगे तो बारह चार सोलह, लेकिन माइनस माइनस जुड़ के माइनस में लिखा जाता है। आगे चलते हैं, छठवां पद निकालते हैं। छठवां पद यानी ए सिक्स कैसे निकालेंगे, हमारा जो ए फाइव है उसमें एक बार सार्वंतर फिर से जोड़ेंगे। ए फाइव कितना है, माइनस सोलह, इसमें जोड़ देंगे सार्वंतर कितना, माइनस चार, ध्यान दो माइनस सोलह और प्लस माइनस का गुणा माइनस और फिर कितना चार, दोनों माइनस है, ऐड कर लेंगे और उत्तर में माइनस लगा देंगे। आगे चलते हैं सातवें पद पर। सातवां पद यानी ए सेवन कैसे निकालेंगे, जो छठवां पद है ए सिक्स उसमें सार्वंतर को ऐड कर देंगे। ए सिक्स कितना है, माइनस बीस, ऐड कर देंगे किसको, सार्वंतर यानी माइनस चार को। ध्यान रखो आगे क्या होगा, माइनस बीस प्लस माइनस गुणा करेगा माइनस और फिर चार, दोनों माइनस में है जोड़ देंगे लेकिन आंसर में माइनस लगा देंगे, माइनस चौबीस हो जाएगा। चलो ये सवाल कंप्लीट हो गया, आगे चलते हैं। इस सवाल को ध्यान से देखो, चेक करना पहले एपी में है या नहीं। तो पहले चेक करते हैं, पहली बार सार्वंतर निकालते हैं डी, तो कैसे निकालेंगे, A two minus A one, A two कितना है माइनस एक बटा दो, माइनस करेंगे, किसको माइनस करेंगे, पहले वाले टर्म को। तो चूंकि ये देखो ये भी माइनस में है तो हम इसको ब्रैकेट में कर लेते हैं। तो ध्यान देना आगे क्या हो जाएगा, माइनस एक बटा दो और ये माइनस माइनस गुणा करके प्लस एक बटा दो। ध्यान दो एक संख्या है जो माइनस में और वही संख्या प्लस में, तो दोनों कट जाएगा यानी घट के जीरो हो जाएगा, कितना हो जाएगा जीरो। अब क्या करते हैं, दोबारा फिर से सार्वंतर एक बार निकालते हैं। अब की बार A three minus A two करेंगे तो ए थ्री कितना है, ध्यान दो माइनस एक बटे दो है, और माइनस करेंगे किसको, ए टू यानी माइनस एक बटे दो को। तो फिर से जब इस ब्रैकेट को हटाएंगे तो माइनस एक बटा दो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस एक बटा दो, दोनों घट जाएगा, कितना आ जाएगा जीरो। तो हम क्या क्या कहेंगे भाई, हमने देखा दो सार्वंतर बराबर है तो लिख देंगे अतः श्रेणी किसमें है, अतः श्रेणी जो है वो एपी में है। तो श्रेणी एपी में हो गई तो फिर पूछ रहा है आपसे क्या कि सार्वंतर बता दो, तो सार्वंतर कितना हो जाएगा? सार्वंतर यानी डी बराबर क्या हो जाएगा? तो सार्वंतर हो जाएगा, आप देख रहे हो घटाने में क्या आ रहा है, ज़ीरो, तो सार्वंतर हो जाएगा ज़ीरो। आगे चलते हैं, अब तीन और पद लिखने हैं भाई, तो निकालते हैं पांचवें पद को। पांचवा पद, पांचवा पद जो है यानी ए फाइव जो है वो क्या बनेगा? तो हम कहेंगे चौथे पद में क्या करो, सार्वंतर जोड़ो। चौथा पद कितना है, माइनस एक बटा दो, और माइनस एक बटा दो में डी जोड़ो यानी जीरो जोड़ो, तो जीरो माइनस एक बटा दो में जुड़ेगा भाई, तो ये दोनों घट जाएंगे, तो फिर आंसर तो वही आएगा माइनस एक बटा दो, जीरो कुछ नहीं कर पाएगा। छठवां पद, चलो छठवां पद यानी ए सिक्स निकालते हैं। ए सिक्स कैसे निकालेंगे? ए फाइव में डी को ऐड करेंगे, ए फाइव कितना है, माइनस एक बटा दो, और ऐड कर दो जीरो, तो फिर से कितना हो जाएगा, माइनस एक बटा दो। अब चलते हैं सातवें पद पर, सातवां पद निकालते हैं। तो सातवां पद क्या बनेगा, यानी ए सेवन, ए सेवन निकालने के लिए ए सिक्स में डी को ऐड कर दो। ए सिक्स कितना है, माइनस एक बटे दो, ऐड कर दो जीरो को, फिर से क्या आ जाएगा, माइनस एक बटे दो। यानी इसके हर टर्म कितने होंगे, माइनस एक बटा दो, माइनस एक बटा दो, माइनस एक बटा दो। तो ऐसी श्रेणी भी एपी में मानी जाती है, ठीक है ना। तो चलिए एक बार इस सवाल का स्क्रीनशॉट लीजिए, अगले सवाल पर चलते हैं। चलिए बच्चों आगे चलते हैं। अब नौवें सवाल पर ध्यान दो, श्रेणी में पद कैसे हैं, एक, अगला तीन, फिर नौ, फिर सत्ताईस, फिर ऐसे चल रहा है। चेक करेंगे हम कि ये एपी में है या नहीं है। तो पहली बार डी निकालते हैं तो क्या करेंगे, A two minus A one करेंगे। ए टू कितना है, तीन, ए वन कितना है, एक, तीन में से एक को माइनस करेंगे कितना आ जाएगा, दो। फिर से एक बार डी चेक करते हैं, अब की बार क्या करेंगे, A three minus A two करेंगे। ए थ्री कितना है, नौ, और ए टू कितना है, तीन, तो नौ में से तीन को माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, छः। तो आप देख रहे हो कि चूंकि A two minus A one is not equal to किसके, A three minus A two के, ठीक है ना। तो अतः श्रेणी एपी में है, है एपी में नहीं है, अतः श्रेणी एपी में नहीं है। तो नहीं है तो आगे बात नहीं करनी है, छोड़ देंगे हम, ठीक है ना। आगे चलते हैं दसवें नंबर पर। पद कैसे दिए गए, A two A three A four A, आगे ऐसे चलता है। तो चलो डी निकालते पहली बार, तो क्या करेंगे, A two minus A one करेंगे। ए टू कितना है, टू ए, माइनस करोगे कितना, ए को। तो ध्यान दो यहाँ पावर कितनी है, ए के एक, यहाँ भी पावर ए के कितनी है, ए। तो जब भी वेरिएबल आ जाए यानी चर आ जाए तो उनकी अगर पावर समान है, उनकी घात समान है, तो वो आपस में घट जाएंगे और जुड़ भी जाएंगे। तो फिलहाल यहाँ तो घटाना है, तो टू बार ए, दो बार ए में से एक बार ए घटाओ, तो दो बार ए में से एक बार ए घटाओगे तो कितना बचेगा, ए बचेगा। आगे चलते हैं, एक बार और निकालते हैं डी। तो अब की बार कैसे निकालेंगे? आप कहोगे A three minus A two. ध्यान रखना ये ए क्वेश्चन में है और ये जो लिख रहे हैं ये पदों को बता रहा है, ठीक है ना, इस क्वेश्चन में ध्यान रखिएगा। तो ए थ्री मतलब थ्री ए, ये पद है, माइनस ए टू यानी दूसरा पद मतलब टू ए, तो थ्री ए में से टू ए घटा दोगे तो तीन बार ए में से दो बार ए घटाओगे तो फिर से कितना आ जाएगा, ए आ जाएगा। तो क्या लिखेंगे, आप देख रहे हो कि दोनों क्या है, बराबर हैं, तो चाहो तो लिख दो कि ध्यान दो हम प्रत्येक क्वेश्चन में ये बात नहीं लिख रहे हैं कि ये दोनों बराबर है इसलिए एपी में। आप चाहो तो हर क्वेश्चन में लिख सकते हो, हम प्रत्येक क्वेश्चन में नहीं लिख रहे हैं, ठीक है ना। तो फिलहाल इसमें लिख देते हैं A two minus A one बराबर A three minus A two बराबर दोनों कितना है, ए है, तो इसलिए श्रेणी किसमें है, श्रेणी में एपी में है, अतः श्रेणी किसमें है, एपी में है। तो श्रेणी एपी में हो गई, और एपी में है तो क्या बताना है हमें, यही लिख देते हैं हम, सार्वंतर बताना है। तो सार्वंतर कितना होगा, सार्वंतर यानी डी कितना होगा, तो यही तो सार्वंतर है, यही डी निकाले हो तो कितना है, ए आया है, तो सार्वंतर हो जाएगा ए। आगे चलते हैं, अब कौन सा पद, चार पद दिए हैं, पांचवा पद निकालते हैं। तो पांचवा पद यानी ए फाइव कैसे निकलेगा, चौथे पद में डी जोड़ देंगे। तो चौथा पद कितना है भाई, फोर ए, और इसमें डी जोड़ो यानी ए जोड़ो, तो फोर ए में एक ए जोड़ोगे तो कितना बन जाएगा, फाइव ए। छठवां पद निकालते हैं, छठवां पद यानी ए सिक्स निकालते हैं, कैसे निकालेंगे, ए फाइव में डी को ऐड करेंगे, ए फाइव कितना है, फाइव ए, ए ऐड कर दो भाई, कितना हो जाएगा, सिक्स ए। फिर आगे चलते हैं सातवें पद पर, तो सातवां पद निकालते हैं, तो सातवां पद यानी ए सेवन कैसे निकलेगा भाई, छठवें पद यानी ए सिक्स में डी जोड़ दो, ए सिक्स कितना है, six A plus A add कर दो, कितना हो जाएगा, सेवन ए। तो इस तरीके से ये सवाल पूरा हो गया। चलो इस सवाल पर चलते हैं ग्यारहवें नंबर पर। क्या है भाई, A, A square, A cube, A के पावर फोर, ऐसे आगे चल रहा है ना। तो क्या करेंगे, पहले तो डी निकालेंगे, तो डी कैसे निकालेंगे, A two minus A one, यानी दूसरे पद में से पहला घटाना, तो दूसरा पद कितना है, ए स्क्वायर और माइनस पहला पद कितना है, ए। तो ध्यान दो, यहाँ हमने क्यों घटा दिया था, क्योंकि दोनों जो वेरिएबल हैं उसकी पावर समान है, यहाँ वेरिएबल के पावर क्या है, अलग अलग है, तो ये घट नहीं सकता, ठीक है ना। अब आप इतना कर सकते हो कि अगर इसमें कॉमन देखना चाहो तो कॉमन ले सकते हो। देखो यहाँ दो बार ए है, यहाँ एक बार ए है, तो एक बार ए कॉमन ले लो तो क्या बचेगा, यहाँ यहाँ ए बचेगा और माइनस यहाँ बचेगा वन। समझ पाए? अब इससे आगे नहीं सॉल्व कर सकते, यहीं पर आपको छोड़ देना है। आगे चल तो एक बार और डी निकालते हैं, कैसे, A three minus A two करके। ए थ्री यानी तीसरा पद कितना, ए क्यूब, और माइनस दूसरा पद कितना है, ए क्यूब माइनस ए स्क्वायर। ध्यान दो, यहाँ भी पावर अलग अलग है, नहीं घट सकता। क्या कर सकते हैं, कॉमन ले सकते हैं। कॉमन देखो ध्यान से, तो यहाँ तीन बार ए है, यहाँ दो बार, तो दो बार तो कॉमन आ ही जाएगा। तो कितना बचेगा, यहाँ एक बार ए बचेगा और माइनस यहाँ पर जब ए स्क्वायर निकल चुका है तो कितना बचेगा, एक। जब सब निकल जाता है तो एक मानते हैं कि एक बचता है। तो ध्यान दो, आप देख रहे हो दोनों के साथ, दोनों स्थितियों में सार्वांतर अलग अलग आ रहे हैं। तो क्या लिखेंगे, चूंकि A two minus A one की value A three minus A two के बराबर नहीं है, अतः श्रेणी ए पी में नहीं है, ए पी में नहीं है, ठीक है ना। तो चलिए इसको एक बार स्क्रीनशॉट लीजिए, अगले सवाल पर चलते हैं। चलिए बच्चों, अब यहाँ पर देखो दो सवाल है और दोनों रूट में दिए गए हैं, तो कैसे करेंगे इस पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा। ध्यान दो, चेक तो काम तो वही करना है, चेक करना हम एपी में है कि नहीं। तो क्या करेंगे देखो ध्यान से, जब हर सब, हर पद पर रूट लगा है तो क्या करो, सबका वर्गमूल फाइंड करो। तो भाई दो का वर्गमूल आपको मालूम है, दो का वर्गमूल नहीं निकलता, तो इसका मतलब ये तो यही रहने वाला है, ठीक है ना। तो जैसे हम डी निकालेंगे तो क्या करेंगे, A two minus A one करेंगे। अब ए टू की जगह कितना है, रूट आठ, तो हम क्या करेंगे, रूट आठ का वर्गमूल निकाल लेंगे। देखो ध्यान से कैसे निकालेंगे, दो से काटेंगे चार, दो से काटेंगे दो, दो से काटेंगे एक। अब जोड़ा बनाएंगे दो दो का वर्गमूल में, तो इसका जोड़ा बन जाएगा। तो जो, और इसका जोड़ा नहीं बनेगा क्योंकि यहाँ एक ही दो है, दो दो होगा तब जोड़ा बनेगा। तो इस जोड़े से एक दो ले लेंगे जो कि रूट में नहीं रहेगा, लेकिन जिसका जोड़ा नहीं बनेगा वो किस में रहेगा, रूट में। तो इसका मतलब हम रूट आठ को क्या लिख सकते हैं, दो रूट दो। तो हमें क्या करना है, दूसरे पद में से पहले को माइनस करना है, यानी रूट आठ में से किसको माइनस करना है, रूट दो को। तो रूट आठ को क्या लिख सकते हैं, दो रूट दो, और इसमें से माइनस करना है किसको, रूट दो को। तो दो रूट दो में से एक रूट दो घटाओगे तो कितना आ जाएगा, रूट दो आ जाएगा, ठीक है ना। चलो इसको हम मिटा देते हैं, अब आगे चलते हैं, एक बार और डी निकालते हैं। तो यहाँ देखो ध्यान से, अब की बार डी निकालेंगे तो क्या करेंगे, A three minus A two करेंगे। ए थ्री कितना है, रूट अट्ठारह, और माइनस करेंगे किसको, रूट आठ को। तो ध्यान दो, रूट आठ का तो हमने वर्गमूल अभी निकाला था, कितना आया था, दो रूट दो। अट्ठारह का दिखा देते हैं आपको, अट्ठारह को दिख, काटो इसको, तो दो से काटोगे नौ, फिर तीन से काटोगे तीन तिरकम नौ, फिर तीन से तीन। जोड़ा बनाओ, इनका जोड़ा बन जाएगा, इसका जोड़ा नहीं बनेगा। जिसका जोड़ा बनेगा उसमें से एक संख्या ले लेंगे यानी तीन, और जिसका जोड़ा नहीं बना उसको कर देंगे रूट में। तो यानी रूट अट्ठारह की वैल्यू कितनी आ गई, तीन रूट दो। तो आगे देखो हम क्या करेंगे, इसको आप मिटा देते हैं, आप लोग देख लीजिए ध्यान से।
अब आप देखो ध्यान से, रूट अट्ठारह की जगह हम लिख देंगे तीन रूट दो और माइनस रूट आठ की जगह लिख देंगे दो रूट दो। तो तीन रूट में से, तीन रूट दो में से दो रूट दो घटाओगे तो कितना बचेगा? रूट दो बचेगा। तो आप क्या देख रहे हो कि चूंकि A two minus A one is equal to A three minus A two और दोनों कि, कितना? रूट दो, यानी दोनों का मान यानी दोनों सार्वंतर बराबर हैं। तो हम कहेंगे कि श्रेणी किसमें है? ए पी में। श्रेणी ए पी में है। तो श्रेणी ए पी में है तो सार्वंतर बताओ, तो सार्वंतर ही तो निकाले हैं हम भाई ऊपर, तो सार्वंतर डी कितना है? ध्यान दो, रूट दो ही माना जाएगा। यही सार्वंतर होता है जो हम निकालते हैं, सार्वंतर से ही चेक करते हैं हम, तो फिर वही लिख देंगे सार्वंतर इतना है, दोबारा निकालने के क्या हो सकता है। आगे आ जाओ। अच्छा अभी तो इसमें तीन पद भी लिखने हैं, चलो भाई तो पांचवा पद लिखते हैं। पांचवा पद यानी ए फाइव, ए फाइव कैसे लिखेंगे? A four plus D. A four यानी चौथा पद कितना है? रूट बत्तीस, और इसमें जोड़ना कितना है भाई? रूट बत्तीस में जोड़ना है रूट दो को। तो क्या करना पड़ेगा भाई, ध्यान देना यहाँ, रूट बत्तीस का पहले वर्गमूल निकालना पड़ेगा। तो आप उसी तरीके से वर्गमूल निकाल लेना रूट बत्तीस का। अच्छा वो बता देते हैं, देखो ध्यान से, बत्तीस का वर्गमूल निकालोगे तो दो से काटोगे सोलह, दो से काटोगे कितना आठ, फिर दो से काटोगे चार, फिर दो से काटोगे दो, फिर दो से काटोगे एक। तो इसका जोड़ा बन जाएगा, इसका जोड़ा बन जाएगा, इन दोनों का तो जोड़ा बन जाएगा, इसका जोड़ा नहीं बनेगा। तो इस जोड़े से एक दो लोगे, फिर गुणा लगाओगे, इस जोड़े से एक दो लोगे, गुणा लगाओगे, और इसको किसमें कर दोगे, जो जिसका जोड़ा नहीं बना उसको रूट में। तो आ जाएगा दो दूनी चार, यानी चार रूट दो, कितना आ जाएगा चार रूट दो। तो हम कितना लिख देंगे रूट बत्तीस को, चार रूट दो लिख देंगे। अब इसको मिटा देते हैं भाई, चार रूट दो और चार रूट दो में जोड़ देंगे कितना, रूट दो, तो कितना हो जाएगा पाँच रूट दो। आ जाओ छठवां पद, छठवां पद कैसे निकालेंगे, ए सिक्स क्या करेंगे, ए फाइव प्लस डी करेंगे। तो ए फाइव कितना आया भाई, पाँच रूट दो। देखो ध्यान दो, एक चीज़ और देखो कि यहाँ पर, यहाँ पर हम वर्गमूल निकाल रहे हैं लेकिन इन्होंने वर्गमूल नहीं निकाला है। तो हम क्या करेंगे, इसको हम चाहें तो पूरे पर रूट लगा के लिख सकते हैं। तो कैसे लगाएंगे देखो, ऐसे करते हैं कि पाँच का स्क्वायर कर दो तो कितना हो जाएगा पच्चीस, और इस दो का गुणा करा दो तो कितना हो जाएगा पच्चीस दूना पचास, और ये जो पचास आएगा इसको हम पूरे पर रूट कर सकते हैं। यानी बाद में पचास का जब वर्गमूल लोगे तो वापस से पाँच रूट दो अपने आप आ जाएगा। आप एक बार चेक करके देख लीजिएगा, ठीक है ना। इसको यानी ये देखो रूट में नहीं है, ये रूट में है, तो इस दोनों को अगर रूट में बनाना है तो इसका स्क्वायर कर दो जो रूट के बाहर है, तो पाँच का स्क्वायर यानी पाँच गुणे पाँच कितना पच्चीस, और फिर जो रूट में है उस संख्या से गुणा कराओ तो पच्चीस दूना पचास, और दोनों पर लगा दो रूट। क्यों लगा रहे हैं, क्योंकि देखो यहाँ पर हर संख्या रूट में है, कोई ऐसी संख्या नहीं है पद में जो रूट में ना हो, तो हमें इसको भी रूट में ही रखना पड़ेगा।
चलो आ जाओ, छठवां पद A five plus D A five कितना है भाई? ए फाइव यही लेंगे हम, लेकिन इसको ना ले क्योंकि हमें अभी रूट दो जोड़ना है तो इसको ले लेते हैं। पाँच रूट दो, और इसमें रूट दो ऐड कर देते हैं तो कितना बन जाएगा? छः रूट दो। और फिर हम इसको क्या करेंगे? इसी तरीके से पूरे पर रूट में बना देंगे तो छः का स्क्वायर छत्तीस और दो का गुणा छत्तीस दूना बहत्तर हो जाएगा। आगे चलो, सतवां पद, सातवां पद, सातवां पद यानी ए सेवन कैसे निकलेगा भाई? छठवें पद में डी यानी सार्वंतर ऐड करो। छठवां पद इसे नहीं लेंगे क्योंकि हमें रूट दो जोड़ना है तो इसमें रूट दो है तभी उस रूट दो को हम जोड़ पाएँगे, तो इसलिए हम यही लेते हैं, छः रूट दो में से रूट रूट दो जोड़ देते हैं, ठीक है ना। तो कितना हो जाएगा? सात रूट दो, और इसको फिर होल रूट बनाओगे तो क्या करोगे? सात का स्क्वायर करोगे उनचास, और उनचास का दो में गुणा करोगे तो कितना आ जाएगा? अट्ठानबे, ठीक है ना। तो इस तरीके से ये तीनों पद प्राप्त होगी। अब आ जाओ इस पर चेक करते हैं कि ये एपी में है कि नहीं। तो पहली बार डी निकालते हैं, क्या करेंगे? A two minus A one, A two की वैल्यू रूट छः माइनस ए वन की वैल्यू रूट तीन। कैसे घटाएं भाई? तो हमें क्या करना पड़ेगा, इस छः को इस रूट तीन के फॉर्म में बदलना पड़ेगा। तो छः का क्या निकालेंगे? वर्गमूल। तो देखो ध्यान से, दो तिहाई छः और तीन एक कम तीन, भाई दोनों का यहाँ पर जोड़ा नहीं बन रहा, तो क्या कर सकते हैं, दोनों को अलग रूट में कर सकते हैं गुणा लगा के, root two into root three. तो हम इसकी जगह क्या लिख देंगे, root two into root three इसके जगह, और फिर क्या है, माइनस रूट थ्री। तो ध्यान दो, अब क्या करेंगे भाई, अब इसको घटा नहीं सकते, घटेगा नहीं, ठीक है ना। अगर यहाँ दो होता, रूट ना होता, तब तो इससे हम घटा ले जाते, लेकिन ये रूट में है तो घटेगा नहीं। तो क्या करेंगे हम, इन दोनों में कॉमन निकाल सकते हैं। कॉमन क्या दिख रहा है, रूट तीन, कॉमन निकाल लो तो क्या बचा यहाँ, रूट टू, और यहाँ पर रूट तीन निकला तो कितना बचेगा, माइनस वन। चलो आगे निकालो एक बार और डी, तो A three minus A two, तो ए थ्री कितना है, रूट नौ, और माइनस ए टू कितना है, रूट छः। तो रूट नौ इसका वर्गमूल आप निकाल के चेक करो, जोड़ा बन जाएगा और ये हो जाएगा तीन, और माइनस रूट छः। अब रूट छः को चाहे तुम रूट छः लिखो या चाहो तो रूट छः को इसी तरीके से root two into root three लिख सकते हो, ठीक है ना। अब ध्यान दो, वैसे भी आप कॉमन वगैरह निकालना चाहो तो निकालो, लेकिन ये भी दोनों बराबर नहीं आएंगे। अगर हम दिखाना चाहें कि कैसे कॉमन इनमें निकालेंगे तो रूट तीन को तुम लिख सकते हो, सॉरी तीन को लिख सकते हो root three into root three. जब दोनों संख्याएं रूट में समान हो तो गुणा करो तो ये रूट खत्म हो जाता है, तो केवल क्या बचेगा, तीन, और फिर हो जाएगा माइनस रूट दो इंटू रूट थ्री। अब देखो ध्यान से क्या कॉमन होगा दोनों में, रूट तीन यहाँ भी है, रूट तीन यहाँ भी है, तो रूट तीन को कॉमन ले लो, और बचेगा क्या, यहाँ पर बचेगा रूट तीन और यहाँ पर बचेगा माइनस रूट दो। तो आप देख सकते हो दोनों बराबर नहीं है। तो क्या लिखोगे कि चूंकि A two minus A one is not equal to A three minus A two, अतः श्रेणी जो है वो ए पी में नहीं है, अतः श्रेणी ए पी में नहीं है। तो चलो बच्चों एक बार इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर हम अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। चलिए बच्चों आगे चलते हैं, अब चौदहवें नंबर क्वेश्चन पर चलते हैं। ध्यान देना, चेक करना है इसमें भी कि एपी में है या नहीं है। तो देखो क्या लिखा है, एक का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर, सात का स्क्वायर और आगे चल रहा है, ऐसे आगे के पद आएंगे। तो हम डी निकालते हैं, तो पहली बार डी कैसे निकालेंगे, A two minus A one करके। तो दूसरा पद कितना है, तीन का स्क्वायर और माइनस पहला पद कितना है, एक का स्क्वायर। तो आप जानते हो तीन का स्क्वायर मतलब होता है तीन का दो बार गुणा, यानी तीन गुणे तीन, तो कितना हो जाएगा नौ, माइनस एक का स्क्वायर यानी एक गुणे एक, तो एक एक कम कितना होगा एक, और कितना आ जाएगा नौ में से एक घटाओगे आठ। चलो एक बार फिर से निकालते हैं डी। अब की बार क्या करेंगे, A three minus A two कर देंगे। ए थ्री कितना है, पाँच का स्क्वायर है, पाँच का स्क्वायर और माइनस करेंगे कितने का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर। तो पाँच का स्क्वायर यानी पाँच गुणे पाँच पच्चीस, और तीन का स्क्वायर यानी तीन गुणे तीन यानी कितना नौ। तो पच्चीस में से नौ घटाओगे कितना आ जाएगा सोलह। तो आप क्या देख रहे हो, ध्यान से देखो, पहली बार आठ आया था, दूसरी बार सोलह। तो क्या लिखेंगे, चूंकि A two minus A one की जो वैल्यू है वो A three minus A two के बराबर नहीं है, कहने का मतलब सार्वंतर इनके बीच बराबर नहीं है, तो श्रेणी किस में है, एपी में नहीं है भाई। अतः श्रेणी एपी में नहीं है, ठीक है ना। एपी में नहीं है तो ना हमें सर्वंतर बताना है ना इसके आगे के पद लिखने हैं। आ जाओ पंद्रहवें नंबर पर, ध्यान देना, इसमें भी चेक करना है एपी में है कि नहीं। एक का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर, सात का स्क्वायर और फिर तिहत्तर आ गया है और आगे ऐसे चल रहा है। तो और चेक करें एपी में है कि नहीं। तो पहली बार डी निकालो तो क्या होगा, A two minus A one. A two कितना है, पाँच का स्क्वायर, दूसरा पद कितना है पाँच का स्क्वायर माइनस ए वन यानी पहला पद कितना है एक का स्क्वायर, तो पाँच का स्क्वायर कितना होगा पच्चीस, और एक का स्क्वायर एक, पच्चीस में से एक घटाओगे कितना आ जाएगा चौबीस आ जाएगा। दोबारा डी निकालते हैं तो क्या करेंगे, A three minus A two. A three कितना है, ध्यान देना सभी, सात का स्क्वायर माइनस ये कितना है पाँच का स्क्वायर, तो सात का स्क्वायर कितना हो गया उनचास, और पाँच का स्क्वायर कितना हो गया पच्चीस। तो उनचास में से पच्चीस घटाओगे कितना आएगा चौबीस। तो क्या देख रहे हैं भाई, यहाँ पर ध्यान से देखो, यहाँ तो दोनों पद बराबर आ रहे हैं, इसका मतलब ये एपी में होगा, ठीक है ना। देखो हम हर सवाल में केवल दो ही चेक कर रहे हैं, आप चाहो तो एक और चेक कर सकते हो, नहीं चेक करोगे तभी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। पिछले वीडियो में हमने तीन तीन चेक करके बताया है, लेकिन इसमें हम दो ही चेक करके हमने वहाँ भी बताया था कि दो चेक करो तो आपको कंफर्म हो जाएगा, लेकिन एक और एक आध चेक कर लोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है।
अगर आप देखो, अगर हम आगे निकाल लेंगे तो तिहत्तर में से उनचास घटाएंगे तो फिर से चौबीस ही आएगा, ठीक है ना। तो इसका मतलब क्या है कि चूंकि हम देख रहे हैं कि A two minus A one की value A three minus A two के बराबर है और दोनों स्थिति में कितना आ रहा है, चौबीस। तो अतः श्रेणी किस में हो जाएगी, अतः श्रेणी जो होगी वो ए पी में होगी, ए पी में है। अब ए पी में है तो क्या करेंगे, सार्वंतर निकालेंगे। तो सार्वंतर कितना होगा भाई, यानी डी कितना होगा, तो यही सार्वंतर होता है, कितना हो गया, चौबीस। अब क्या करना है, अब आगे के तीन पद लिखने हैं। तो इस सवाल का हम सोल्यूशन यहाँ पर कर देते हैं, ध्यान रखिएगा। पांचवा पद निकालते हैं, तो पांचवा पद यानी ए फाइव कैसे निकलेगा, A four plus D. A four कितना है, चौथा पद कितना है, तिहत्तर है, और इसमें जोड़ दो कितना, चौबीस। तो तिहत्तर में चौबीस जोड़ो तो कितना हो जाएगा, चार और तीन सात, और सात और दो नौ, सत्तानवे हो जाएगा। छठवां पद यानी ए सिक्स कैसे निकालेंगे, तो पांचवें पद में डी को जोड़ दो, पांचवा पद सत्तानवे और डी कितना चौबीस, दोनों जोड़ो तो सात चार ग्यारह, नौ दो ग्यारह एक बारह। अभी कितना बना एक सौ इक्कीस, और एक सौ इक्कीस को चाहो तो तुम ग्यारह का स्क्वायर भी लिख सकते हो। ग्यारह गुणे ग्यारह कितना होता है एक सौ इक्कीस। तो इसको आप स्क्वायर में बना दो, क्योंकि देख रहे हो कि यहाँ स्क्वायर चल रहा था, तिहत्तर को स्क्वायर क्यों नहीं लिखा था, क्योंकि ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, इसलिए इसको तिहत्तर लिखा था। यहाँ सत्तानवे परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, इसलिए हमने सत्तानवे छोड़ा। एक सौ इक्कीस परफेक्ट स्क्वायर है तो हम किसका स्क्वायर लिखेंगे भाई, किसका परफेक्ट स्क्वायर है, ग्यारह का, तो इसको ग्यारह का स्क्वायर लिख देंगे। फिर आ जाओ सातवां पद। सातवां पद कैसे निकालेंगे, A seven A six plus D. A six कितना है भाई एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस में कितना जोड़ दो चौबीस, तो कितना हो जाएगा ये चार एक पाँच दो दो चार और एक, एक सौ पैंतालीस। अब ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है तो इसको यहीं छोड़ देंगे। तो यहाँ तक करने के बाद ये भी सवाल आपका पूरा हो गया। तो एक बार स्क्रीनशॉट ले लो आप। देखो बच्चों, इस वीडियो में हमने प्रश्नावली पाँच दशमलव एक के सभी क्वेश्चनों का सलूशन पूरा कर दिया है। पिछले वीडियो और इस वीडियो मिलाकर पूरा सलूशन हमने कर दिया है पाँच दशमलव एक का। अब हम अपने अगले वीडियो में आगे के कंसेप्ट और आगे के प्रश्नावलियों को लेकर आएंगे। तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर, कर दीजिए और जितना ज़्यादा हो सके वीडियो को लाइक और शेयर करते रहिए, जिससे दूसरे बच्चों के पास ये वीडियो उपलब्ध हो सके और वो भी इसको पढ़ सके और आगे पथ पर बढ़ने का प्रयास कर सकें। तो चलिए ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।